Hello friends, welcome to our YouTube channel. तो फ्रेंड्स, अगर आप दसवीं आईटीआई पास आउट हैं और Apprentice करना चाहते हैं तो आज का वीडियो आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे apprenticeship portal पर Registration कैसे करें। क्योंकि Apprentice करने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहला काम होता है apprenticeship portal पर Registration करना। तो ये Registration कैसे करना है, KYC के साथ 100% प्रोफाइल कैसे कंप्लीट होगी, पूरी जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। और अगर आप Apprentice करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। तो आइए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स apprenticeship registration करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में कोई ब्राउजर ऐप ओपन कर लेना है और यहाँ सर्च बार में सर्च करना है Apprenticeship. सर्च करते ही फ्रेंड्स ये पहली वेबसाइट का लिंक Apprenticeship ट्रेनिंग पोर्टल का आ जाएगा। इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही फ्रेंड्स थोड़ा सा प्रोसेस लेगा, उसके बाद यहाँ पे आपको ओके कर देना है और ये Apprenticeship इंडिया का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होके आ जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर ये Registration आप अपने फ़ोन से कर रहे हैं तो यहाँ पे एक थ्री डॉट दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको डेस्कटॉप मोड ओपन कर लेना है, जिससे आपको Registration करने में आसानी हो जाएगी। उसके बाद Registration करने के लिए लॉगिन एंड रजिस्टर का ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स कैंडिडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। कैंडिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही फ्रेंड्स कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे एक लॉगिन आईडी मांगेगी, जिससे अभी आप लॉगिन आईडी आपके पास है नहीं तो रजिस्टर एज ए कैंडिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, अगर आप आईटीआई के स्टूडेंट हैं तो आईटीआई स्टूडेंट का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आपको अपना आईटीआई का रोल नंबर इंटर कर देना है। उसके बाद फाइंड डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फाइंड डिटेल्स पे जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपके आईटीआई से आपका मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस ऑटोमेटिक यहाँ पे पिक कर लेगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे एक कैप्चा कोड दिया हुआ है, इस कैप्चा कोड को यहाँ पे फिल करके वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स आईटीआई वाले इस प्रकार से अपना Registration कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये प्रोसेस जो था वो आईटीआई वालों के लिए था। तो फ्रेशर कैसे अपना Registration करेंगे, तो उनके लिए फ्रेंड्स फिर से इस वाले पेज पे आ जाना है और यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना होगा और ईमेल एड्रेस इंटर करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स ये कैप्चा दिया हुआ है, कैप्चा को फिल करके वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस फिल करके वेरीफाई कैप्चा करते ही फ्रेंड्स रजिस्टर पे जैसे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर छः डिजिट का ओटीपी आएगा, उसको फिल करके सबमिट कर लेना है। तो फ्रेंड्स सबमिट पे क्लिक करते ही इस प्रकार से पॉपअप आ जाएगा। यहाँ पे Registration Successfully आपका हो जाएगा, आपको एक Apprentice कोड नंबर भी मिल जाएगा। और यहाँ पे लिखा हुआ फ्रेंड्स कि please check your email for activation, आपके ईमेल पर एक एक्टिवेशन लिंक क्या होगा। तो आइए देखते हैं।
तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आपके ईमेल आईडी पे एक एक्टिवेशन लिंक आया होगा। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स एक एक्टिवेट का ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और आपका ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आप apprenticeship पोर्टल पर रिडायरेक्ट कर दिए जाएंगे। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आपका Registration Successfully हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के लिए लॉगिन एंड रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद कैंडिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद ये कैप्चा दिया हुआ है, कैप्चा को यहाँ पे फिल करके वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। कैप्चा फिल करके सबमिट करते ही फ्रेंड्स आपके मोबाइल नंबर पर छः डिजिट का ओटीपी आएगा, उसको यहाँ पे फिल करके लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन पे क्लिक करते ही फ्रेंड्स apprenticeship पोर्टल पे आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे और आपकी प्रोफाइल ओपन होके आ जाएगी। तो फ्रेंड्स 100% प्रोफाइल कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले आपको KYC करना होगा। तो यहाँ कंप्लीट योर KYC का ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स उसके बाद यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर इंटर कर देना है। उसके बाद I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे तो सेंड ओटीपी का एक ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए, तभी आप ये KYC कंप्लीट कर सकेंगे। सेंड ओटीपी पे क्लिक करते फ्रेंड्स आपके मोबाइल नंबर पे जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर छः डिजिट का ओटीपी आएगा, उसको यहाँ पे फिल करके वेरीफाई कर लेंगे। वेरीफाई पे क्लिक करते फ्रेंड्स आपका स्टेट यहाँ पे शो होगा, यहाँ पे आपसे आपका डिस्ट्रिक्ट पूछेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पेरेंट्स नेम डालना है और आपका जिनका भी नाम आप वहाँ डालेंगे उनसे आपका रिलेशन क्या है यहाँ पे चूज कर लेंगे। और आधार कार्ड में जो आपका फ़ोटो है यहाँ पे शो होगा। और अगर आप अपने गैलरी से कोई फ़ोटो सिलेक्ट करना चाहें तो यहाँ नीचे अपलोड इमेज का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करके आप अपने गैलरी से कोई फ़ोटो सिलेक्ट करके यहाँ गो का ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपका कुछ डिटेल्स यहाँ पे शो होगा। उसके बाद यहाँ I agree का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करके गो पे फिर से क्लिक कर लेंगे। इस प्रकार से आपकी KYC सक्सेसफुली हो जाएगी। उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स KYC हो जाने के बाद आपकी प्रोफाइल 20% कंप्लीट हो जाएगी। इसी प्रकार से friends bank details, candidate qualification, father name, mother name और कैटेगरी और signature step by step upload करने के बाद आपका प्रोफाइल 100% कंप्लीट होगा। तो 100% प्रोफाइल कंप्लीट करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक प्रोफाइल का ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे आपका कुछ डिटेल्स होगा। उसके बाद यहाँ एडिट का एक ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है।
उसके बाद यहाँ पे आपको अपना स्टेप बाय स्टेप सारा डिटेल्स फिल करने होगा, जैसे नाम, email address, mobile number, alternative mobile number है तो यहाँ पे फिल कर देंगे। जिन भी ऑप्शन पे फ्रेंड्स ये स्टार मार्क लगा हुआ है, इन ऑप्शन को फिल करना कंपलसरी होता है। जेंडर चूज कर लेंगे। उसके बाद अगर आप दिव्यांग हैं तो यस कर देंगे, अदरवाइज नो कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको फादर नाम इंटर कर देना है। फादर से रिलेशन यहाँ पे इंटर कर देंगे। उसी प्रकार सेम प्रकार से अपने मम्मी का नाम यहाँ पे इंटर कर लेंगे और यहाँ पे एक आईडी प्रूफ टाइप में सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस या अदर पे क्लिक करके आप कोई भी अपना आईडी प्रूफ सिलेक्ट कर सकते हैं। जो आईडी आप सिलेक्ट करेंगे उसका यहाँ पे आईडी नंबर इंटर करना होगा। उसके बाद उसका यहाँ पे फ़ोटो भी अपलोड करना होगा। इस व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना आईडी का फ़ोटो देख सकते हैं और आईडी की साइज़ जो है वो चार एमबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। उसके बाद फ्रेंड्स इसी प्रकार से यहाँ पे आप अपना स्टेट चूज कर लेंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे अपनी कैटेगरी चूज कर लेनी है कि आप जनरल हैं, ओबीसी हैं, एसटी, एससी जो भी हैं। उसका सिटी एड्रेस यहाँ पे फिल कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना कैंडिडेट सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करना है। तो यहाँ पे आप अपना एक सिग्नेचर अपलोड कर लेंगे। स्टेप बाय स्टेप सारा डिटेल्स सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे तो एक अपडेट का ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। Basic details step by step fill करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना एजुकेशनल डिटेल्स फिल करना होगा। तो यहाँ ऐड एजुकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। ऐड एजुकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एजुकेशन टाइप चूज कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पे क्वालिफिकेशन इंटर करना होगा और किस कैटेगरी से आप क्वालिफिकेशन, आपका जो भी कैटेगरी है यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको इंस्टीट्यूट नाम इंटर करना है। उसके बाद आपको टोटल मार्क कितना था और कितना परसेंट आपको मिला है आपके क्वालिफिकेशन में, इसको यहाँ पे फिल कर लेंगे। उसके बाद कब आपने स्टार्ट करा था, हाईएस्ट क्वालिफिकेशन जो है आपका उसको स्टार्ट कब करा था और इन डेट यहाँ पे एंटर कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स उसी क्वालिफिकेशन का डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड कर देंगे। ये भी मैक्सिमम चार एम बी का होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद यहाँ अपडेट का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक कर देंगे। Educational qualification step by step fill करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे एक Preference का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप चाहें तो इसमें भी अपना Preference दे सकते हैं कि आप ये Registration किस लिए किए हुए हैं और क्या करना चाहते हैं इसके थ्रू। यहाँ पे आप अपना Preference दे सकते हैं, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। सारा details step by step fill करने के बाद फ्रेंड्स आपको अपना बैंक डिटेल्स फिल करना होगा। तो बैंक डिटेल्स फिल करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे अपडेट बैंक डिटेल्स का ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे बैंक डिटेल्स एडिट का एक ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है।
तो फ्रेंड्स बैंक डिटेल्स फिल करने के लिए यहाँ पे आप अपना आईएफएससी कोड डालेंगे। आईएफएससी कोड डाल के फाइंड वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे आपके बैंक का नेम ऑटोमेटिक यहाँ पे पिक कर लेगा। उसके बाद यहाँ पे अकाउंट होल्डर नाम एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर इंटर कर देना है और सेम अकाउंट नंबर फिर से यहाँ पे इंटर कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपका अकाउंट टाइप क्या है, यहाँ पे सेविंग या करंट जो भी है यहाँ पे सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद अगर आपके बैंक अकाउंट में आधार कार्ड लिंक है तो यस कर देंगे, अदरवाइज नो पे क्लिक कर देंगे और I am aware वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस प्रकार से फ्रेंड्स आपकी प्रोफाइल 100% कंप्लीट हो सकती है। यहाँ पे देख सकते हैं 100% दिया हुआ है, आपकी प्रोफाइल 100% कंप्लीट हो जाएगी। और ये प्रोफाइल अपनी डाउनलोड करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एक शेयर का ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे एक प्रिंट का ऑप्शन दिया हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। प्रिंट पे जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स कुछ इस प्रकार से लोड होगा। उसके बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे एक पीडीएफ का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करके आप अपने फ़ोन में कहीं इसको सेव कर सकते हैं और इसका यूज आप कहीं भी कर सकते हैं। इस प्रकार से आप अपना पूरी 100% प्रोफाइल कंप्लीट कर लेंगे और अपनी प्रिंट कर लेंगे प्रोफाइल। किसी प्रकार की कोई समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। धन्यवाद।